हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको jamia millia islamia का जो 2020 में होटल मैनेजमेंट का paper हुआ है उसको डिस्कस करते हैं। उसकी मैं इस, इसमें answer key भी बताऊंगा और आपको क्वेश्चंस भी दिखाऊंगा सारे, ठीक है। और इसकी, इस paper के अंदर मेनली फोर पार्ट्स में डिवाइड था। इसमें जो स्टार्टिंग के ट्वेंटी क्वेश्चंस थे वो एप्टीट्यूड के ऊपर थे, जो सेकंड पार्ट ट्वेंटी क्वेश्चन वो थे रीजनिंग, और फिर थर्टी क्वेश्चन English के थे, एंड जो इसके लास्ट के ट्वेंटी क्वेश्चंस थे वो General_awareness के थे। तो चलते हैं, देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ट्वेंटी टू का वो क्वांटिटी एप्टीट्यूड का फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसका आंसर है सी, सिक्स डेज। इसमें ये वर्क, वर्क के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। इस टॉपिक को मैंने कवर करा रखा है अपने क्वांटिटी एप्टीट्यूड में, अगर आपने ये किया होगा तो ये डेफिनेटली क्वेश्चन को कर दिया होगा। इसका आंसर है C, six days. Question number two, ये सीरीज़ का क्वेश्चन है, ये भी कराया हुआ है सीरीज़ में, तो इसका करेक्ट आंसर है सी, एटीन। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये कंपाउंड इंटरेस्ट, इंटरेस्ट का क्वेश्चन है, इसका क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर है A, ten. Question number four, H C F निकालना है एट, नाइन और ट्वेंटी फाइव का। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। देखिए इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है, कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, one. Question number fifth, what is the rate of the discount if a car was price four thousand was sold for three thousand two hundred. तो इसको जब हम इसमें डिफरेंस लेंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो इसका करेक्ट आंसर आएगा फिफ्थ का डी करेक्ट आंसर आ जाएगा twenty. Question number six, what will be the fraction of four percent. तो फोर परसेंट का फ्रैक्शन निकालना है, तो फोर बाई हंड्रेड करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा four by hundred equals to one by twenty five, correct option D. Question number seven, the least number that is divisible by all number from one to five. वो नंबर बताना है जो वन टू फाइव सबसे डिवाइड हो जाए। तो देखिए फाइव अगर हम लेते हैं ए ऑप्शन तो ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा, सिक्सटी अगर लेते हैं तो वन से भी डिवाइड हो जाएगा, टू से भी, थ्री से भी, फोर से भी हो जाएगा और फाइव से भी, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा सेवन्थ का। Question number eight, which of the following has its area and perimeter numerically equal. तो जब हम इनमें सबको A B C and D को जब हम चेक करते हैं तो इसमें करेक्ट आंसर जो आता है हमारा वो डी ऑप्शन आता है, regular pentagon of side of one centimetre. क्यों? क्योंकि अगर हम ए और बी और सी को चेक करते हैं तो तीनों के ऑप्शन रॉन्ग आते हैं हमारे, तो इसका मतलब हमारा ऑप्शन डी ही करेक्ट है, तो करेक्ट ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। Question number nine, find the average of all number between six to thirty four which is divisible by five.
तो इसको अगर हम सिक्स से थर्टी फाइव से वो नंबर लिखते हैं जो डिविजिबल बाय फाइव हैं और उनका एवरेज लेते हैं तो हमारा करेक्ट आंसर आता है D thirty. Average age of the boys in a class of in sixteen years and the average age of girl in fifteen years, what is the average age of all. तो देखिए इसको जब हम सॉल्व करने करते हैं तो हमारे पास x एंड y दो टर्म्स आती हैं और जबकि हम इसमें इक्वेशन एक ही बना पाएंगे। जब आप इसको इक्वेशन बनाएंगे और सॉल्व करने करेंगे तो ये सॉल्व नहीं हो पाएगा, इसलिए इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, can can't be computed. Question number eleven, in a college the ratio of the number of boys to the number of girls is eight is to five. If there is a two hundred girls the total number of student in the college. तो करेक्ट ऑप्शन इसका है B, five hundred twenty. Question number twelve, hundred man have provisions for fifteen days, if two hundred more men join them for how many days will the provision last now. तो इसमें ऐसा कर सकते हैं हम कि सबसे पहले हंड्रेड को फिफ्टी से डिवाइड करेंगे, नहीं फिफ्टीन को थाउजेंड से डिवाइड करेंगे into one one thousand twelve hundred से मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों? क्योंकि पहले जो हमारे फिफ्टीन डेज थे वो, वो एक तरह से हंड्रेड वो थाउजेंड लोगों में डिवाइडेड थे, लेकिन अब हमारे पास लोग कितने हो गए वन थाउजेंड ट्वेल्व हंड्रेड, तो हमारे जाहिर सी बात है हमारा टाइम कम लगेगा। तो fifteen by one thousand into one thousand two hundred. Video के लास्ट में मैं अटैच कर दूंगा जहाँ पे इन क्वेश्चंस को सॉल्व भी किया है। Question number thirteen, a man buy an article for twenty seven and fifty and sell it for twenty eight point sixty, find his gain percent. तो इसमें इसका गेन परसेंट निकालना है, selling price minus cost price को माइनस कर देंगे तो हमारा करेक्ट आंसर इसका डी आ जाएगा फोर परसेंट। फोर्टीन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री इंटू टू सिक्स आ जाएगा और इसमें देखिए तीन तो थ्री के बाद पॉइंट है और दो जो है वो टू के बाद पॉइंट है, तो टोटल फाइव डिजिट के बाद पॉइंट आना चाहिए। तो फाइव डिजिट के बाद पॉइंट आने का मतलब है इसका कि थ्री जी फोर ज़ीरो आनी चाहिए हमारे आंसर में। तो हमारे फोर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी सी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर है सी सेवनटीन। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो है ये सीरीज़ का क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, है? इसका करेक्ट आंसर है D. Question number eighteen correct answer is D twelve percent. Question number nineteen correct answer is C eighteen kilometre per hour. Question number twenty correct answer is B twenty six point twenty six. Next part आते हैं रीजनिंग पर। देखिए जो मैंने रीजनिंग की सीरीज़ डाली, रीजनिंग की एक यूट्यूब पर एक सीरीज़ डाली है मैंने जामिया और AMU के लिए, उसमें से अगर आपने वो सीरीज़ कर रखी है तो आप इसमें बीस में से बीस क्वेश्चन कर पाएंगे। इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का करेक्ट आंसर है ए।
Question number 21 का करेक्ट आंसर है ए। क्वेश्चन नंबर 22 का करेक्ट आंसर है D. Question number 23 correct answer is D, either grandfather और grandmother. Question number 24 correct answer is B, 28.28 kilometre. Question number 25 correct answer is B, south. Question number 26 correct answer is A, south west. Question number 27, ये उस वो क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशंस का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 27, इसका करेक्ट आंसर है B, sister. Question number 28, ये असर्शन एंड रीजन का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 28 का एक is correct answer, means both assertion and reason true and R is a correct explanation of A. Question number 29 correct option is C. Question number 30 correct option is D, Harish. Question number 31 correct option is D. Question number 32 correct option is A. Question number 33 correct option is A. Question number 34 correct option is A, 50. Question number 35 correct option is B, 50. Question number 36 correct option is A, employee. Question number 37 correct option is C. Question number 38 correct option is D. Question number 39 correct option is C, uncle. Question number 40 correct option is B. ये रीजनिंग भी इसमें काफ़ी मतलब इजी ही लेवल की थी, जो अगर आपने वो सीरीज़ मेरी कर रखी है यूट्यूब पर जो अवेलेबल है, अगर उसको आपने अटैम्प्ट कर रखा है तो डेफिनेटली आप इसके क्वेश्चंस कर कर पाएंगे ज़्यादातर, एटलीस्ट 80 टू 90% क्वेश्चन तो आप कर ही पाएंगे। नेक्स्ट पार्ट है हमारा इंग्लिश कॉम्प्रिहेंसिव। तो इंग्लिश के इसमें 30 क्वेश्चन आए थे, मैं उसके आंसर बता देता हूँ। जो क्वेश्चन नंबर 41 है उसका करेक्ट ऑप्शन है B. Question number 42 correct option is A, it helps to reduce noise level. Question number 33 correct option is D. Question number 44 correct option is A, food and drink can be delivered to your room. Question number thirty forty five correct option is B, so that the room can be clean ready for the next occupant. Next question है रीड द फॉलोइंग, ये भी ग्रामेटिकल एरर बतानी है इसमें। Question number 46 correct option is A, we discuss about the problem so thoroughly. Question number 47 correct option is A, if I had known. Question number 48 correct option is C, to thank you for the same. Question number 49 correct option is D, no error.
देखिए इसमें आया match the idioms and phrases to correct option, idioms बताना है। Question number 50, to keep one's temper, correct option is C, to preserve one energy. Question number 51, to cry wolf, correct option is B, false alarm. Question number 52, correct option is D, threatened. Question number 53 में स्पेलिंग बतानी है आपको, स्पेलिंग मिस्टेक बताना है इसमें। Correct option is B, accompany, A double C O M P A N Y. Question number 54, ये भी स्पेलिंग का ही है, correct option is D. Question number 55, इसमें synonym of the rebate, synonym बताना है इसका। 55 का D, discount. Question number 56, antonym बताना है, correct option is D, ancient. Question number 57, match the correct active and passive voice, active and passive voice. तो, तो देखिए एक्टिव एंड पैसिव वॉइस की भी सीरीज़ पड़ी हुई है मैंने चैनल में, प्लेलिस्ट में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक्टिव एंड पैसिव वॉइस मिल जाएंगे, डायरेक्ट एंड डायरेक्ट भी मिल जाएंगे। जामिया के entrance के लिए एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट एंड डायरेक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, मतलब उसमें क्वेश्चन एक दो या तीन ज़रूर मिल जाते हैं। और अगर लैंग्वेज का कोर्स है तो उसमें तो काफ़ी चांसेस रहते हैं कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट या एक्टिव पैसिव से क्वेश्चन आए। क्वेश्चन नंबर 57 का करेक्ट ऑप्शन है C. Question number 58, correct option is D, energy. Question number 59, correct option is B, someone else. Question number 60, correct option is A. Question number 61, correct option is C. Question number 62, correct option is D, tightly and badly. Question number 63, correct option is A, following. Question number 64, correct option is A, try. Question number 65, correct option is D, does the train live. Question number अब ये जो क्वेश्चन नंबर 66 से 70 है ये अरेंज द पैसेज है। अब अरेंज द पैसेज, अगर आप इस पैसेज को देखते हैं तो ये टाइम्स ऑफ इंडिया का एक आर्टिकल है, उसको बस आगे पीछे कर दिया, उसे को हमें अरेंज करना है। तो अगर आपको अरेंज द वर्ड्स, इस तरह के सेंटेंसेस को अरेंज करना सीखना है तो इसका सिर्फ एक ही ट्रिक होती है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रीड करें। तो जो लोग इंग्लिश न्यूज़पेपर रीड करते हैं या फिर इंग्लिश नॉवेल्स वगैरह, तो उनके लिए काफ़ी आसानी रहती है इस क्वेश्चन। अगर आप इसमें से कोई एक, एक या दो लाइन, मैं कहता हूँ कि अगर आप ये जो डी पार्ट है इसको सेलेक्ट करके इस, इस सेम टेक्स्ट को अगर गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको ये ये मिल जाएगा। ये, ये जो आर्टिकल है ये टाइम्स ऑफ इंडिया के अंदर आर्टिकल आया हुआ है, तो उसी आर्टिकल को बस यहाँ डी अरेंज कर दिया गया है और हमें कहा गया है कि इसको अरेंज करो। और सिंपल अगर करने के बाद इस पर 5 क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए बस इसमें क्या पूछा गया है, which of the following last sentence कौन सा है, फर्स्ट सेंटेंस कौन सा है। तो मैं आपको अरेंजमेंट बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 66 का आ जाएगा ए, तो लास्ट सेंटेंस जो है वो डी है, इसका मतलब, मतलब करेक्ट ऑप्शन इज ए 66 का। 67 का करेक्ट ऑप्शन है A, 68 correct option is D, 69 correct option is D, 70 correct option is B.
General awareness पे आ जाते हैं, ये फोर्थ सेक्शन है, इसमें 20 क्वेश्चन आए हैं। तो question number 71 correct option is C, elected member of the legislative assembly. Question number 72 correct option is D, राज्य Raja Bharmal. Question number 73 correct option is C, Mysore. Question number 74 correct option is C, Abhijit Banerjee. Question number 75 correct option is C, does not contain alcohol. Question number 76 correct option is D, Aurangabad. Question number 77 correct option is B, Wuhan. Question number 78 correct option is D, Delhi. Kolkata, Kolkata correct option Kolkata, इसका डी है। Question number 79 correct option is A, S N Shrivan Srivastava. Question number 80 correct option is B, Tamil Nadu. Question number 81 correct option is C, correct option is B. Question number 81 correct option is B. Question number 82 correct option is D, vermiculture. Question number 83 correct option is D, monitor. Question number 84 correct option is D, agriculture. Question number 85 correct option is B, front office. Question number 86 correct option is C, joker. Correct question number 87 correct option is A, green house effect. Question number 88 correct option is D, processor. Question number 89 correct option is B, Gujarat. Correct option question number 90 correct option is D, D oppose O. देखो, अगर आप ये General_awareness की जो सीरीज़ इसमें क्वेश्चंस आए हैं, ये लगभग जो हमने इस क्वेश्चंस पढ़ाए हैं General_awareness और करंट अफेयर्स की सीरीज़ में, उनमें से काफ़ी क्वेश्चन इसमें मैच किए हैं। इसके वीडियो के इसके बाद मैं वो भी आपको सॉल्यूशंस भी ऐड कर देता हूँ, जिसमें आप इसके सॉल्यूशंस देख लीजिए जो मैंने एप्टीट्यूड और रीजनिंग के किए हैं। ये स्टार्टिंग में मैंने इसमें एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस को जो सॉल्व किया है उनके आंसर कैसे निकलेंगे, तो उसका मेथड भी देख सकते हैं आप। तो इससे आपको उसके सॉल्यूशंस कैसे करना है वो भी पता चल जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, मैं इसको मूव कर देता हूँ, इसमें आप सॉल्यूशंस देख सकते हैं कैसे हुए हैं, थोड़ी हेल्प के लिए। Question number 4, question number 5, question number 6, 7, 7 का करेक्ट ऑप्शन डी, 7 का करेक्ट ऑप्शन डी नहीं है, बी है, ये रॉन्ग लिखा गया है यहाँ पर मिस्टेक से। क्वेश्चन नंबर 7 का करेक्ट ऑप्शन इज बी, 60 है। Question number 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 और 15, 16, 17।
Eighteen, nineteen, twenty. ये एप्टीट्यूड का पार्ट है। रीजनिंग के भी क्वेश्चन देख लेते हैं, उसके भी सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर देता हूँ। Question number one, two, twenty three question, twenty four, question number twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight and twenty nine, thirty, thirty one, thirty two, thirty four, thirty five, thirty eight, thirty nine and forty. तो फ्रेंड्स आपको इसकी answer key, इसकी अगर answer key एग्जैक्ट चाहिए, मैंने वन फॉर्मेट में इसकी answer key जो बनाई है वो मैं अपने Instagram पे अपलोड करूँगा। अगर आपको इसकी answer key चाहिए पूरे paper की तो आप वहाँ से देख सकते हैं। मैं Instagram का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप इसकी answer key वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आप लोग वीडियो तो देख रहे हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो वीडियो को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।